नमस्कार, ये AKASHVANI है। अभी आप मनोज कुमार शर्मा से समाचार सुनेंगे। पहले मुख्य समाचार। लोकसभा चुनाव के लिए प्रचार आज शाम समाप्त हो रहा है। विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने कहा है कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अर्थ अलगाववाद के समर्थन की आज़ादी नहीं है। संयुक्त राष्ट्र संघ ने कहा है कि अफगानिस्तान में बाढ़ से मरने वालों की संख्या 200 से अधिक हो गई है। सिंगापुर के प्रधानमंत्री ली शियन लूंग ने देश की प्रगति में आईआईटी और आईआईएम की योगदान की प्रशंसा की और आईपीएल क्रिकेट में आज कोलकाता में मुंबई इंडियंस का मुकाबला कोलकाता नाइट राइडर्स से होगा। अब समाचार विस्तार से। लोकसभा चुनाव के लिए प्रचार आज शाम समाप्त हो रहा है। राजनीतिक दलों के अनुरोध को देखते हुए राज्य की 17 लोकसभा सीटों की 119 विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों में से अधिकतर के लिए मतदान का समय एक घंटे बढ़ा दिया गया है। मुख्य निर्वाचन अधिकारी विकास राज ने चुनाव तैयारियों की समीक्षा की और शराब सहित अन्य सामग्री मुफ्त बांटे जाने की आशंका वाले इलाकों में रात में अधिक चौकसी बरतने और औचक निरीक्षण करने का निर्देश दिया। भाजपा के वरिष्ठ नेता और गृह मंत्री अमित शाह ने आज आरोप लगाया है कि ममता बनर्जी के नेतृत्व वाली सरकार ने वीरभूम जिले में पर्यटन के विकास के लिए कुछ नहीं किया है। उन्होंने वादा किया है कि सत्ता में आने पर भाजपा इस जिले के धार्मिक स्थलों का विकास करेगी। श्री शाह पार्टी के बीरभूम लोकसभा उम्मीदवार के समर्थन में बीरभूम के चकपारा तारापीठ रोड पर एक सार्वजनिक बैठक को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा है कि हालांकि मुख्यमंत्री ममता बनर्जी बीरभूम जिले से हैं, लेकिन उन्होंने इस जिले के युवाओं के लिए कुछ नहीं किया है। श्री शाह ने मतदाताओं से भाजपा को वोट देने और भ्रष्ट तृणमूल कांग्रेस का सफाया करने का आग्रह किया। बाद में श्री शाह ने आसनसोल के रानीगंज में भाजपा के आसनसोल उम्मीदवार के समर्थन में एक रोड शो में हिस्सा लिया। विदेश मंत्री डॉक्टर सुब्रमण्यम जयशंकर ने कहा है कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अर्थ अलगाववाद के समर्थन की आज़ादी नहीं है। कनाडा में अलगाववादी घटनाओं की ओर से संकेत करते हुए उन्होंने कहा है कि अलगाववाद और हिंसा का खुले तौर पर समर्थन करने वाले चरमपंथी तत्वों को कनाडा की राजनीति में संरक्षण प्राप्त है। कल एक समाचार एजेंसी से बातचीत में डॉक्टर जयशंकर ने कहा कि कनाडा की राजनीति में ऐसी कुछ चर्चित हस्तियां हैं जो अलगाववाद और चरमपंथियों को बढ़ावा दे रही है। उन्होंने कहा है कि इस मुद्दे को उठाया जाना चाहिए और कनाडा सरकार इसे अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का नाम दे रही है। डॉक्टर जयशंकर ने यह भी कहा है कि देश अपने पड़ोसी के साथ अच्छे संबंध चाहता है, लेकिन इन दोनों चीन के साथ भारत के संबंध सामान्य नहीं है, क्योंकि सीमा पर शांति में खलल पड़ रही है। उन्होंने कहा है कि भारत इस मुद्दे पर चीन के साथ लगातार बात कर रहा है और संबंध को सामान्य बनाने में दोनों देशों को मिलकर इस मुद्दे का समाधान करना चाहिए। दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन सार्क के महासचिव मोहम्मद गुलाम सरवर भारत की अपनी पहली आधिकारिक यात्रा पर नई दिल्ली पहुंच गए हैं। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रणधीर जायसवाल ने एक सोशल मीडिया पोस्ट में कहा है कि यह अवसर दक्षिण एशिया में सहयोग को और मजबूत करना होगा। श्री सरवर भारत की पाँच दिन की यात्रा पर है। इस दौरान उनका कई बैठकें करने का कार्यक्रम रहेगा। विदेश मंत्रालय के अनुसार श्री सरवर विदेश राज्य मंत्री डॉक्टर राजकुमार रंजन सिंह और विदेश सचिव विनय मोहन क्वात्रा तथा जयदीप मजुमदार से मुलाकात करेंगे। संयुक्त राष्ट्र संघ ने कहा है कि अफगानिस्तान में बाढ़ से मरने वालों की संख्या 200 से अधिक हो गई है। अकेले उत्तरी प्रांत बगलान में ही बासठ से अधिक लोग मारे गए हैं और हजारों मकाने नुकसान के कगार पर है। बगलान में भीषण बाढ़ की स्थिति बनी हुई है और जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। बाढ़ से उत्तर पूर्वी बदख्शां प्रांत और मध्यवर्ती गौर प्रांत में भी मूसलाधार बारिश से काफी नुकसान हुआ है। तिश्कान जिले में भी बाढ़ से लोगों के मारे जाने की आशंका है। इस जिले का सड़क संपर्क टूट गया है। सिंगापुर के प्रधानमंत्री ली शियन लूंग ने देश की प्रगति में विदेशी प्रतिभाओं के योगदान की प्रशंसा की। सिंगापुर के एक समाचार चैनल से बातचीत में उन्होंने कहा है कि भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी और भारतीय प्रबंधन प्रोग्राम आईआईएम के विद्यार्थी बड़ी संख्या में सिंगापुर में काम कर रहे हैं। श्री लूंग ने यह भी कहा है कि सिंगापुर अपने यहाँ विदेशी प्रतिभाओं की सेवाओं लेना जारी रखेगा। सिंगापुर के शासनाध्यक्ष के तौर पर श्री लूंग का कार्यकाल इस महीने की पंद्रह तारीख को पूरा हो रहा है। कल रात एक असाधारण और शक्तिशाली सौर आंधी के कारण ऑस्ट्रेलिया से ब्रिटेन तक आकाशीय बिजली दिखाई दी। इसे अक्टूबर 2003 के हैलोवीन तूफान के बाद से अब तक का सबसे शक्तिशाली तूफान माना जा रहा है। ऐसी स्थिति तब उत्पन्न होती है जब सूर्य के बाहरी आवरण का चुंबकीय क्षेत्र और प्लाज्मा अधिक मात्रा में बाहर निकल रहे हों। इससे कई जगहों पर संचार नेटवर्क, उपग्रह और बिजली घरों का कामकाज प्रभावित हुआ। अमेरिकी मौसम विभाग के अनुसार आने वाले समय में ऐसी और स्थितियां पैदा हो सकती है।
नागालैंड में भारतीय जनता पार्टी भाजपा ने इंडियन ओवरसीज कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष सैम पित्रोदा की हालिया विवादास्पद टिप्पणी के विरोध में आज दीमापुर के मारवाड़ी पार्टी में धरना किया। पित्रोदा के बयान में देश के विभिन्न हिस्सों के भारतीयों की तुलना चीनी, अरब, गौर और अफ्रीकियों से करने पर भाजपा कार्यकर्ताओं में आक्रोश था। भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता मुघवी चिशी ने कांग्रेस की आलोचना करते हुए पित्रोदा के बयान को दुस्साहसी नस्लवादी टिप्पणी करार दिया है। उन्होंने आरोप लगाया है कि इस तरह की टिप्पणियां विभाजनकारी भावनाओं को बढ़ावा देता है। भाजपा के वरिष्ठ नेता और असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा सरमा ने कहा है कि भाजपा के सशक्त नेतृत्व में अगले कुछ वर्षों में पाकिस्तान के कब्जे वाला कश्मीर एक बार फिर भारत का अभिन्न अंग होगा। श्री शर्मा आज बिहार के बेगूसराय के बखरी में जनसभा को संबोधित करने के बाद संवाददाताओं से बातचीत कर रहे थे। उन्होंने आतंकी संगठनों के खिलाफ सर्जिकल स्ट्राइक पर सवाल उठाने पर कांग्रेस की आलोचना की है। राष्ट्रीय जनता दल के वरिष्ठ नेता तेजस्वी प्रसाद यादव ने आरोप लगाया है कि भाजपा राजनीतिक लाभ के लिए आरक्षण को समाप्त करने और संविधान को कमजोर करने का प्रयास कर रही है। श्री तेजस्वी आज बिहार के दरभंगा में अलीनगर में राजद प्रत्याशी ललित कुमार यादव के समर्थन में जनसभा को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा है कि अगर आईएनडीआई गठबंधन सत्ता में आता है तो उनकी सरकार हर साल युवाओं को एक करोड़ नौकरियां देंगी। दिल्ली उच्च न्यायालय ने राज्य सरकार को दिल्ली विश्वविद्यालय के बारह कॉलेजों के कर्मचारियों के वेतन की राशि एक सप्ताह के अंदर उपलब्ध कराने का निर्देश दिया है। ये कॉलेज पूरी तरह राज्य सरकार द्वारा वित्त पोषित है। न्यायालय ने कहा है कि आदेश का पालन न होने पर अवमानना का नोटिस जारी किया जाएगा। दिल्ली सरकार द्वारा न्यायालय के पिछले महीने के आदेश को लागू न किए जाने को देखते हुए ये निर्देश जारी किया गया है। मौसम विभाग ने देश के मध्यवर्ती पूर्वी और दक्षिणी प्रायद्वीपीय इलाकों में सोमवार तक गरज के साथ तेज बारिश का अनुमान व्यक्त किया है। कल तक पश्चिम बंगाल और सिक्किम में तेज हवाएं चलने और बिहार तथा झारखंड में भी कल तक गरज के साथ हल्की बारिश की संभावना व्यक्त की गई है। आज पश्चिम बंगाल के गांगेय क्षेत्रों में तेज बारिश और मध्य प्रदेश तथा विदर्भ में सोमवार तक ओलावृष्टि की संभावना है। कल रात दिल्ली और आसपास के इलाकों में तेज हवाओं और धूल भरी आंधी से कई पेड़ गिर गए और यातायात प्रभावित हुआ। खराब मौसम के कारण कुछ उड़ानों को मार्ग में परिवर्तन किया भी जाना पड़ा। दक्षिण कश्मीर के शोपियां में पुलिस ने सेना के साथ साझा अभियान में आज आतंकवादियों के दो सहयोगियों को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने उनके पास से आपत्तिजनक सामग्री भी बरामद की है।
भाला फेंक खिलाड़ी नीरज चोपड़ा ने दोहा डायमंड लीग में दूसरा स्थान हासिल किया है। चोपड़ा ने अट्ठासी दशमलव तीन छह मीटर दूरी तक भाला फेंका और वे सिर्फ दो सेंटीमीटर से अंतराल से शीर्ष स्थान प्राप्त करने से चूक गए हैं। और आईपीएल क्रिकेट में आज कोलकाता में मुंबई इंडियंस का मुकाबला कोलकाता नाइट राइडर्स से होगा। अंक तालिका में कोलकाता की टीम 16 अंकों के साथ शीर्ष स्थान पर बनी हुई है। मुंबई इंडियंस की टीम आठ अंकों के साथ नौवें स्थान पर है। प्रतियोगिता में कल गुजरात टाइटंस ने चेन्नई सुपर किंग्स को हरा दिया। अंक तालिका में चेन्नई 12 अंकों के साथ चौथे और गुजरात 10 अंकों के साथ आठवें स्थान पर है। इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।